शेहर के एक और तिरस्कृत मकान दूसरा तल्ला वहाँ चौके में एक इस्तरी अंगीठी सामने लिए बैठी है अंगीठी की आग राख हुई जा रही है वह जाने क्या सोच रही है उसकी अवस्था 20-22 के लगबग होगी देह से कुछ दुबली है और संभ्रांत कुल की मालूम होती है एका एक अंगीठी में राख होती आग की और इस तरी का ध्यान गया घुटनों पर हाथ देकर वह उठी उठकर कुछ कोईले लाई कोईले अंगीठी में डाल कर फिर किनारे ऐसे बैठ गई मानो याद करना चाती है कि अब क्या करूँ घर में और कोई नहीं है और समय बारह से उपर हो गया है दो प्राणी घर में रहते हैं पती और पतनी पती सवेरे से गए हैं कि लोटे नहीं और पतनी चौकिर में बैठी है सुनन्दा सोचती है नहीं सोचती कहा है असल भाव से वे तो वहाँ बैठी ही है सोचने को तो यही है कि कोईले न बुझ जाएं वे जाने कब आ जाएंगे एक बज गया है कुछ हो आदमी को अपनी देख की फिक्र करनी चाहिए और सुनन्दा बैठी है वे कुछ कर नहीं रही है जब वे आएंगे तब रोटी बना देगी वे जाने कहा कहा देर लगा देते हैं और कब तक बैठूं मुझ से नहीं बैठा जाता कोईले भी लहक आये हैं और उसने जला कर तवा अंगेठी पर रख दिया नहीं अब वे रोटी बना ही देगी उसने खीच कर जोर से आटे की थाली सामने खीच ली और रोटी बेलने लगी थोड़ी देर बाद उसने जीने पर पैरों की आहट सुनी उसके मूँ पर कुछ तलीन ता आई छन भर वे आभा उसके चहरे पर रहकर चली गई और वे फिर उसी भाती काम में लग गई कालिंदी चरन पती आए उनके पीछे पीछे तीन और उनके मित्र भी आए ये आपस में बाते करते आ रहे थे और खूब गर्म थे कालिंदी चरण अपने मित्रों के साथ सीधे अपने कमरे में चले गए उनमें बहस छड़ी थी कमरे में पहुँचकर रुकी बहस फिर छड़ गई ये चारो व्यक्ति देशो धार्व के संबंद में कटी बद्ध हैं चर्चा उसी सिलसिले में चल रही है भारत माता को स्वतंत्र कराना होगा और नीती अनीती हिंसा अहिंसा को देखने का यह समय नहीं है मीथी बातों का परिणाम बहुत देखा मीथी बातों से बाग के मुह से अपना सेर नहीं निकाला जा सकता उस वक्त बाग मारना ही एक इलाज है आतंक हाँ आतंक हमें क्या आतंकवाद से डरना होगा लोग हैं जो कहते हैं आतंकवादी मूर्ख हैं वे बच्चे हैं हाँ वे हैं मूर्ख और बच्चे उन्हें बुजुर्गी और बुध्धिमानी नहीं चाहिए हमें नहीं अभिलाशा अपने जीने की हमें नहीं मोह अपने बाल बच्चों का हमें नहीं गर्ज धन दौलत की तब हम मरने के लिए आजाद क्यों नहीं जुल्म को मिटाने के लिए कुछ जुल्म होगा ही उससे वे डरें जो डरते हैं डर हम जवानों के लिए नहीं है फिर वे चारों आदमी निश्य करने लगे कि उन्हें खुद का करना चाहिए इतने में कालिंदी चरण को ध्यान आया कि ना उसने खाना खाया है ना मित्रों को खाने के लिए पूछा है उसने अपने मित्रों से माफी मांग कर छुट्टी ली बैठी बैठी सूनी सी देख रही है सुन रही है कि उसके पति कालिंदी चरण अपने मित्रों के साथ क्यों और क्या बाते कर रहे हैं उसे जोश का कारण नहीं समझ में आता उत्साह उसके लिए अपरिचित है वे उसके लिए कुछ दूर की वस्तु है अपरहणिये मनोरम और हरियाली, वह भारत माता की स्वतंत्रता को समझना चाती है, पर उसको ना भारत माता समझ में आती है, ना स्वतंत्रता समझ में आती है, उसे इन जोरों की बातचीत का मतलब ही नहीं समझ में आता, फिर भी सच उत्सा की उसमें बड़ी भूख है, जीवन की होंस उसमें ब गुद्धी तो जरा कम है पर फिर धीरे-धीरे क्या वह भी समझने नहीं लगेगी। सोचती है कम पढ़ी हूँ तो इसमें मेरा क्या कजूर। अब तो पढ़ने को तयार हूँ लेकिन पतनी के साथ पती का धीरज खो जाता है। खैर उसने सोचा उसका काम तो सेवा है बस यह मानकर उसने कुछ समझने की चाहा ही छोड़ रखी है। वह अनायास भाव से पती के साथ रहती है और कभी उनकी रहा के बीच में आने की नहीं सोचती। वह एक बात जानती है कि उसके पती ने अगर आराम छोड़ दिया है घर का मकान छोड़ दिया है जान बूज कर उखड़े उखड़े और मारे मारे जो फिरते हैं उसमें वे भला कुछ भला ही सोचते होंगे। इसी बात को पकड़ कर वह आपती शुम्य भाव से पती के साथ विपदा पर विपदा उठाती रही है। पर यह जतने हाकिम लोग हैं वे बड़े जबरदस्त होते हैं और उनके पास बड़ी बड़ी ताकते हैं। इतनी फौज, पुलिस के सिपाही और मजिस्ट्रेट और मुंश और चप्रासी और थानेदार और वायसरा यह सब सरकार ही है। इन सब से कैसे लड़ा जा सकता हाकिम से लड़ना ठीक बात नहीं है पर है उसी लड़के में तनमन बिसार बैठे हैं। खैर लेकिन ये सब के सब इतने जोर से क्यों बोलते हैं। उसको यही बहुत बुरा लगता है। सीधे साधे कपड़े में एक खुफिया पुलिस का आदमी हर दम उनके घर के बाहर रहता है। ये लोग इस पात को क्यों भूल जाते हैं। इतने जोर से क्यों बोलते हैं। बैठे बैठे वे इसी तरह की बाते सोच रही है। देखो अब दो बजेंगे। उन्हें ना खान ने की फिक्र ना मेरी फिक्र, मेरी तो खेर कुछ नहीं पर अपने तन का ध्यान तो रखना चाहिए। ऐसी ही बेपरवाही से तो वह बच्चा चला गया। उसका मन कितना भी भी इधर इधर डोले। पर अकेली जब होती है तब भटक भटका कर वह मन अंत में उसी बच्च अठखेलिया याद आती है, सबसे ज़्यादा उसका मरना याद आता है, ओ, यह मरना क्या है। इस मरने की तरफ तो उसने देखा नहीं जाता। यद्दिपी भै जानती है कि मरना सब को है, उसको मरना है, उसके पती को मरना है, पर उस तरफ भूल से छनबर देखती है तो भ और हटात इधर उधर की किसी काम की बात में अपने को उल्जा लेना चाहती है पर अकेले में वे कुछ करे रहरे कर वही आद वही वे मरनी की बात उसके सामने हो रहती है और उसका चित बेबस हो जाता है वे उठी अब उठकर बरतनों को माँच डाले गे चौका भी साफ करना है ओ खाली बैठी मैं क्या सोचती रहा करती हूँ इतने में कालिंदी चरंड चौके में आये सुनन्दा कठूरता पूर्वक शुनी को देखती रही उसने पती की ओर नहीं देखा कालिंदी ने कहा सुनन्दा खाने वाले हम चार है खाना हो गया सुनन्दा चून की थाली और चकला बेलन और बल्ट, प्लोई, खाली, बरतन वगेरा उठा कर चल दी कुछ भी नहीं बोली कालिंदी ने कहा सुनती हो, तीन आदमी मेरे साथ और है खाना बन सके तो कहो नहीं तो इतने में ही काम चला लेंगे सुनन्दा कुछ भी नहीं बोली उसके मन में बेहत गुस्सा उठने लगा यह उससे छमा प्रार्थी से क्यों बात कर रहे हैं हसकर क्यों नहीं कह देते कि कुछ और खाना बना दो जैसे मैं गैर हूँ अच्छी बात है तो मैं भी गुलाम नहीं हूँ कि इनके ही काम में लगी रहूँ मैं कुछ नहीं जानती खाना वाना और रहे चुप रहे कालिंदी ने जरा जोर से कहा सुनन्दा सुनन्दा के जी में ऐसा हुआ कि हाथ की बटलोई को जू खूब जोर से फैन पे किसी का गुस्सा सैने के लिए वह नहीं है उसे तनिक भी सुधना रही कि अभी बैठे बैठे इनी अपने पती के बारे में कैसी प्रेती की और भलाई की बाते सोच रही थी इस वक्त भीतर ही भीतर गुस्से से गुट कर रह गई क्यों बोल भी नहीं सकती सुनन्दा नहीं बोली तो अच्छी बात है थाना कोई भी नहीं खाएगा वह केकर कालिंदी तैश में पैर पटकते लोट कर चले गई कालिंदी अपने दल में उग्र नहीं समझे जाते किसी कदर उदार समझे जाते हैं सदस्य अधिकतर विवाहित हैं कालिंदी चरण विवाहित ही नहीं है वह एक बच्चा हो चुके हैं उनकी बात का दल में आदर है कुछ लोग उनके धीमेपन से रुष्ट भी है वह दल में विवेक के प्रतिनीदी हैं और उत्पात पर अंकुष का काम करते हैं बहस इतनी बात भर की है कि कालिंदी का मत था कि हमें आतंक को छोड़ने के और बढ़ना चाहिए आतंक से विवेक कुंठित होता है और या तो मनुष उससे उत्तेजिती रहता है या उसके भैसे दबा रहता है दोनों ही इस्थितियां श्रेश्ट नहीं है हमारा लक्ष बुद्धी को चारो और से जगाना है उसे आतंकित करना नहीं सरकार व्यक्ति और राष्ट के विकास के उपर बैठ कर उसे दबाना चाहती है हम इसी विकास के अवरोध को हटाना चाहते हैं इसी को मुक्त करना चाहते हैं आतंक से वह काम नहीं होगा जो शक्ति के मद में उनमत है असली काम में तो उनका मद उतारने और उनमें करतव्य भावना का प्रकाश जगाने का है हम स्वीकार करें कि उसका मद टककर खाकर चोट पाकर ही उतरेगा यह चोट देने के लिए हमें अवश्य तयार रहना चाहिए पर यह नौचा नाची उप्युक्त नहीं इससे सत्ता का कुछ बिगड़ता तो नहीं उल्टे उसे अपने आचित के पर संतोश हो जाता है पर जब सुनन्दा के पास लौट कर आया तब देखा कि कालिंदी अपने पक्ष पर द्रड़ नहीं है वह सैमत हो सकता है कि हाँ आतंक जरूरी भी है हाँ उसने कहा यह ठीक है कि हम लोग कुछ काम शुरू कर दें इसके साथ ही कहा आप लोगों को भूक नहीं लगी है क्या उनकी तबियत खराग है इससे यहां तो खाना बना नहीं बताओ क्या किया जाए कहीं होटल चलें एक ने कहा कि कुछ बाजार से यही मंगा लेना चाहिए दूसरे की राय हुई कि होटल ही चलना चाहिए इसी तरह की बातों में लगे थे कि सुननदा ने एक बड़ी सिथाली में खाना परोसकर उनके बीच ला रखा रखकर वे चुपचाप चली गई फिर आकर पास ही चार गिलास पानी के रख दिये और फिर उसी भाती चुपचाप चली गई कालिंदी को जैसे किसी ने काट लिया तीनों मित्र चुप रहे उन्हें अनुभव हो रहा था कि पती-पत्नी के बीच स्थिती में कही तनाव पड़ा हूँ अंतम काफ़ी ने कहा काफ़ी है सब कुछ और हो तो कहकर कालिंदी उठ गया आकर सुनंदा से बोला यह तुम से किस ने कहा था कि खानहा ले आओ मैंने क्या चलो उठालाओ ठाली हम किसी को यहाँ नहीं खाना है हम होटल चले जाएंगे सुनन्दा नहीं बोली कालिंदी भी कुछ देर गुम खड़ा रहा तरह तरह की बाते उनके मन में और कंठ में आती थी उसे अपमान मालूम हो रहा था और अपमान ऐस है था उसने कहा सुनती नहीं हो कि कोई क्या कह रहा है क्यों सुनन्दा ने मुह फेर लिया क्या मैं बक्ते रहने के लिए हूँ सुनन्दा भीतर ही भीतर घुट गई मैं पूछता हूँ कि जब मैं कहकर गया था तब खाना ले जाने की क्या जरूरत थी सुनन्दा ने मुड कर कहा और अपने को दबा कर धीमे से कहा खाओगे नहीं एक तो बच गया कालिंदी निरस्त रोने लगा यह उसे बुरा मालूम हुआ उसने मानो धमकी के साथ पूछा खाना और है सुनन्दा ने धीमे से कहा अचार लेते जाओ सुनन्दा ने अचार ला दिया और कालिंदी भी चला गया सुनन्दा ने अपने लिए कुछ भी बचा कर नहीं रखा था उसे यह सूजा ही नहीं था कि उसे भी खाना है अब कालिंदी के लौटने पर ही जैसे उसे मालूम हुआ कि उसने अपने लिए कुछ भी बचा कर नहीं रखा है वह अपने से रुष्ट हुई उसका मन कठोर हुआ इसलिए नहीं कि क्यों उसने खाना नहीं बचाया इस पर दो उसमें स्वाभिमान का भाग जागता था मन कठोर यों हुआ कि वह इस तरह की बात सोचती ही क्यों है छी यह भी सोचने की बात है और उसमें कड़वाहट भी फैली हटात यह उसके मन को लगता ही है कि देखो उन्होंने एक बार भी नहीं पूछा कि तुम क्या खाऊगी क्या मैं यह सह सकती थी कि मैं तो खाऊँ और उनके मित्र भूके रहे पर पूछ लेते तो क्या था इस बात करो पर उसका मन तूटता सा है मानो उसका जो तनिक सा मान था वह भी को चल गया हो वह रह रहकर अपने को स्यम तिरस्कृत कर लेती हुई कहती है कि छी छी सुननदा तुसे तुझे ऐसी जरा बात का अब तक ख्याल होता है तुझे तो खुश होना चाहिए कि उनके लिए एक रोज भूके रहने का पुन्य तुझे मिला है मैं क्यों नाराज करती हूँ अब से नाराज ना करूंगी पर वह अपने तन की भी सुत्तो नहीं रखते यह ठीक नहीं है मैं क्या करूं और वह अपने बरतन माजने में लग गई उसे सुन पड़ा कि वे लोग फिर जोर शोर से बहस करने में लग गए हैं बीच बीच में हसी के कहल कहले भी उसे सुनाई दिये ओ ऐसा उसे ख्याल हुआ बरतन तो पीछे भी मल सकती हूँ लेकिन उन्हें कुछ जरुवत हुई तो यह सोचकर जटपट हाट दो वै कमरे के दरवाजे के बाहर दीवार से लग कर खड़ी हो गई एक मित्र ने कहा अचार और है अचार और मंगाओ यार कालिंदी ने अभ्यासवश जोर से पुकारा अचार लाना भाई अचार मानो सुननदा कहीं बहुत दूर हो पर वै तो बाहर लगी खड़ी ही थी उसने चुपचा पचार लाकर रख दिया जाने लगी तो कालिंदी ने तनिक स्निक दुवानी से कहा थुना पानी भी लाना और सुननदा ने पानी ला दिया देकर लोटी फिर बाहर द्वार से लगकर ओट में खड़ी हो गई जिससे कालिंदी कुछ मांगे तो जल्दी से ला दे